गर्मियों के दिनों में सबको कुछ ठंडा खाने का मन होता है तो आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ kesar pista roll cut kulfi, जो लारी पर मिलती है उसी स्टाइल में हम बनाएंगे, जो गुजरात और राजस्थान में तो बहुत फेमस है। तो आज हम उसको एकदम सिंपल तरीके से घर पे ही बनाएंगे और टेस्ट वही आएगा। तो इस वीडियो को पूरा देखना। अगर ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को शेयर करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और इसमें मैंने डाला है एक लीटर फुल फैट दूध डाला है। और ये दूध आप जो एक कप आता है 250 ml का, उसके हिसाब से नापोगे तो यहाँ पे वो चार कप है। तो यहाँ पे आपको कच्चा दूध ही लेना है, उबला हुआ दूध नहीं यूज़ करना है। इस दूध में से मैंने एक चौथाई कप जितना दूध रहने दिया है और हम इसे साइड में रखेंगे। उस दूध में यहाँ पे मैंने दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड किया है और इस कॉर्नफ्लावर को अच्छी तरह से दूध में हम मिक्स करेंगे, इसमें कोई भी लम्स नहीं रहने चाहिए। दूसरी तरफ थोड़े से केसर के धागे को मैंने दो बड़े चम्मच दूध में भिगो के रखा है। इससे क्या होगा, जो केसर का जो फ्लेवर है और उसका रंग है वो दूध में आ जाएगा। तो इसे भी हम साइड में रखेंगे। दूसरी तरफ जो गैस पे हमने दूध चढ़ाया था उसमें भी एक उबाल आ चुका है। तो यहाँ पे हम गैस की आंच एकदम धीमी कर देंगे और इसे चलाएंगे। और अब हमें यहाँ पे दूध को सात से आठ मिनट के लिए पकाना है, यानी कि दूध को हमें गाढ़ा बनाना है। थोड़ा-थोड़ा दूध यहाँ पे रिड्यूस हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है और चलाते जाना है। और जो साइड में से दूध में जो मलाई हो रही है उसे भी हमें साइड में से निकालते जाना है और दूध में ऐड करते जाना है और इसे पकाते जाना है। इसे जल्दी दूध हमारा थिक हो जाएगा। तो आप देख सकते हो कि धीरे-धीरे दूध कितना कम होने लगा है और ये गाढ़ा हो जाएगा। तो थोड़ी मिनट के बाद आप देख सकते हो कि दूध गाढ़ा हो चुका है और थोड़ा सा दूध रिड्यूस भी हो चुका है। इसके अंदर अब हम कॉर्नफ्लोर स्लरी ऐड करेंगे और इसे हम पकाएंगे और चलाते जाएंगे। गैस की आंच यहाँ पे हमें धीमी ही रखनी है। तो दूसरी तरफ दूसरे गैस पे हमने एक पैन लिया है और उसके अंदर हमने आधा कप शुगर डाला है और इस जो ये शुगर है इसको हम कैरमलाइज करेंगे। तो यहाँ पे भी हमें गैस की आंच एकदम धीमी रखनी है। तो आपको पाँच सात मिनट के बाद ये पूरी की पूरी चीनी पिघल जाएगी और इस तरह से ब्राउन रंग की हो जाएगी और इसमें थोड़ा सा भी चीनी का भाग ना रहे, उस, उसी तरह से हमें इसे पिघलाना है। तो थोड़ी सात आठ मिनट के बाद ये भी कैरमलाइज हो जाएगी और देख सकते हो इसका इस तरह का ब्राउन कलर आ जाएगा।
शुगर कैरमलाइज हो चुकी है तो गैस आँच बंद कर देंगे और दूसरी तरफ जो दूध उबल रहा है उसमें केसर के धागे वाला दूध ऐड करके उसे मिक्स करेंगे। उसके बाद कैरमलाइज शुगर ऐड करेंगे और इसे भी हम दूध में अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और जैसे जैसे आप इसे मिक्स करोगे तो दूध का कलर है वो चेंज हो जाएगा। और जो ये roll cut kulfi है उसमें ये इम्पोर्टेंट पार्ट है, आप इसे स्किप नहीं करना, क्योंकि जो कैरेमलाइज शुगर है उससे ही इस कुल्फ़ी का टेस्ट आता है और ये बिल्कुल लारी स्टाइल बनती है। तो इसे मिक्स करेंगे जब तक अच्छी तरह से कैरमलाइज शुगर दूध में मिक्स ना हो जाए तब तक आप इसे मिक्स करिएगा। और इस कुल्फ़ी में बहुत सारे आप फ्लेवर भी ऐड कर सकते हो क्योंकि ये कुल्फ़ी का बेस है। उसके बाद आप चीकू कुल्फ़ी बना सकते हो, इसमें से आप मावा ऐड करके आप यहाँ पे मावा roll cut kulfi भी यहाँ पे बना सकते हो। अब कुल्फ़ी को हम फ्लेवर देंगे, उसके लिए यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़े करके मैंने पिस्ता डाले हैं और एक चौथाई छोटी चम्मच जो पिस्ता एसेंस आता है वो डाला है। इसे kesar pista kulfi का एक फ्लेवर एनहेंस होगा। उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे ग्रीन कलर डाला है, ये फूड ग्रीन कलर है, आप डालना चाहो तो डाल सकते हो वरना इसे स्किप भी कर सकते हो। इसे कुल्फ़ी का एक कलर अच्छा दिखेगा और कुल्फ़ी खाने में भी अच्छी लगेगी। इन सबको हम मिक्स करेंगे और गैस की आंच बंद करके इसे हम बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब तक इसे ठंडा करेंगे। अभी ये दूध इतना गाढ़ा है पर जो जब ये ठंडा हो जाएगा तब उसके बाद तो ये थोड़ा ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, तो इसे रूम टेम्परेचर पर आने दें तब तक इसे ठंडा कर लीजिए। तो इसे मैंने एक घंटे के लिए छोड़ा था तो ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। आप देख सकते हो कि ये पहले से भी ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। यहाँ पे हम roll cut kulfi बना रहे हैं तो यहाँ पे मैंने स्टील का ग्लास लिया है, उसके अंदर जो मिक्सचर है कुल्फ़ी का इसमें डाल देंगे। आपके पास अगर स्टील का डब्बा हो या कोई भी प्लास्टिक का डब्बा हो ऐसे राउंड शेप वाला तो आप उसमें भी कुल्फ़ी को डाल सकते हो। तो स्टील के ग्लास में मैंने कुल्फ़ी का जो मिक्सचर है वो डाला है। उसके बाद जो एल्यूमिनियम फॉइल आता है उसकी मदद से मैंने इसे कवर कर लिया है। इससे क्या होगा कि हमारी जो कुल्फ़ी अच्छी तरह से जम जाएगी और उसमें आइस क्रिस्टल नहीं आएंगे। आपको अगर आपके पास इस तरह के जो कप आते हैं टी कप, वो आपके पास हो तो आप इसमें भी डाल सकते हैं और इसे जमा सकते हो। तो एल्यूमिनियम फॉइल की मदद से इसे कवर कर लीजिए और इसे आप पूरी रात फ्रीज़र में छोड़ दीजिए या आठ नौ घंटे के लिए फ्रीज़र में छोड़ दीजिए तो एकदम ये सेट हो जाएगी। तो मैंने इसे पूरी रात रखा था तो ये एकदम सेट हो चुकी है। आप देख सकते हो कि बढ़िया सी कुल्फ़ी सेट हो गई है। कुल्फ़ी को डिमोल्ड करने के लिए यहाँ पे मैंने एक बर्तन में पानी लिया है और जो ग्लास है इसको हम डिप करेंगे। इससे क्या होगा कि कुल्फ़ी हमारी इजीली डिमोल्ड हो जाएगी। चाकू की मदद से हम इसे डिमोल्ड करेंगे तो आप चाकू इस तरह से डालने के बाद इसको ग्लास को घुमाते जाइए और अपने जो चाकू वाला हाथ है उसको भी घुमाते जाइए, जाइएगा तो वो धीरे धीरे बाहर निकल जाएगी और ये इजीली डिमोल्ड भी हो जाती है। एक बड़े से धारदार चाकू की मदद से आप इसे कट कर लीजिए तो देख सकते हो कितनी बढ़िया सी हमारी केसर पिस्ता roll cut kulfi तैयार है। आप इसे ऊपर से गार्निश करने के लिए जो सेफ्रॉन है उसको डाल दीजिए और छोटे छोटे पिस्ता के टुकड़े डाल दीजिए तो आपकी ये केसर पिस्ता roll cut kulfi एकदम खाने के लिए रेडी है। खाने में ये कुल्फ़ी एकदम दानेदार लगती है और इसका जो टेस्ट है केसर और पिस्ता का वो तो बहुत बढ़िया सा ये लगता है। तो आप ज़रूर इसे घर पे एक बार ट्राई करना, आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.